वेलकम तो आर क्लासिस आज हम सब देखने वाले हैं फ्लेमिंग के बाय हाथ के नियम और दाय हाथ की हथेली का नियम दोनों नियमों को हम सब आपके सामें प्रस्तुत करेंगे क्या होता है कि नियम के आधार हम इस नियम को दिया किसी अ पर दोँगा क्या कि है drastic की क्या के लिए इस नियम को दियागा डाय हाथ का नियम कंट क्यान बर्देंत हाए पर दौसिंगा के चुंक्य तै क्या करता है कि हम अपनी बाय हाथ की हथेदी को इस प्रतार फैलाए थी आ मुठा चाहिए और मध्यमा तीनों एक दूसरे के लंगवत कहार कि उध्यक जिस्वाद यं। यह वाजिए अंगी में पास ऐसे होगा यह दो को बाहर निकाल नहीं सकते इसलिए आप सुनों सकते हैं अब यहां से अंगुठा तरजनी और मध्यमा तीनों दूसरे के क्या है लंगवत है यह यह भी 90 बना रहा है और यह इसके साथ पेच्छ देखें कि अब इसको काट पर तो इसमें इवल बताया कि अंगुठा तरजनी में मध्यमा तीनों दूसरे के लंगवत होते हैं जिसमें अंगुठा बल की दिशा अर्था अंगुठा क्या है बल की दिशा और तरजनी जो है वह चुम्बकी छेत्र की दिशा और जो मध्यमा है वह विदुद्धारा की दि अर्था आप हो सकते हैं कि जो चुपकी एच्छेत्र होता है विदुद्धारा होती है और वल होते हैं तीनों एक दूसरे के क्या होते हैं लंबवत होते हैं तीनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं इस नियम के अमसा हम अपने बाए हाथ की हथेली को बाए हाथ की हथेली को इस प्रकाद पैलाएं इस प्रकाद पैलाएं की अंगूठा तरजनी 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 तरजन को जिसमें अंगु उठा बल की जिसा का इनों दूसरे कलम्बद अंगु उठा बल की जिसा तर्जनी कुल्म की अच्छेत की जिसा तर्थाम जिमार बिन्दु द्धारा की जिसा कि विंदुद्धारा की निशा दर्साती है तो यह क्या है फ्लेविंग के बाएंहाथ का नियम अब दाय हाथ की हथेली का नियम के रुसात क्या है इस नियम के अरुसात हम अपनी हथेली को कौन से हथेली को इस प्रकार पैलाएं अब इसे लग सकते हैं यहां से देख दाय हाथ की हथेली के नियम के रुसात हम अपनी हथेली को इस प्रकार पैलाएं कि क्या होता है कि अंगुठा क्या होगा धारा की जिसा और जो चारों मोलिया मों क्या चुमकी। छेत्र की जिसा और इनके बीच चारों भुलियों और और की घीच जो लबोद है वहां पर बल की जिसा को दरशाता है। किसे नियम के दुसार अपनी दाय हाथ की हतेली को इसकार परिलाएगे की अंग उठा धाना की दिसा और चारा उपनी चुमतिच्च तक यह दिसा दसाती है तथा उनके बीच लगने वाला बल उने वह फ्रनुपनी सब्सक्राइग दाय हाथ की ध्यक्थेली का इस नियम के इस नियम के अनुसार हम अपने दायन हाथ की हथेवी को इस प्रकार फैलाएं कि अंगुठा तथा चारो अंगुलिया चारो अंगुलिया अंगुठा तथा खौन है? चारो अंगुठा और चारो अंगुलिया एक दूसरे के लंबवत हो एक दूसरे के लंबवत हो जिसमें अंगुठा धारा के विशा तथा चारो अंगुलिया तथा क्या है चारो अंगुलिया चुम्बकी ये छेत्र को चुम्बकी ये छेत्र की दिशा को दरसाती है तो यह आपके पास क्या अंगुठा फ्लेविक के दाये हाथ का लिया और दाये हाथ का नियम। इसमें हमने देखा क्या। आपके पास दिखिए जो अंगुठा उता है बल्गी दिसा जो रूती छेतर जो मद्यमा है अंगुठा जनी के मद्यमा विंदुध धारा और यहाँ पर अंगुठा धारा की दिसा पचारव मुल्या विंदुध छेतर लिखेदी साथ को तर्शाती है तो यह आद के पास कर दो कर दिक पास दो कर दो कर दो कर दो यहाँ विंद।